डियर स्टुडेंट्स जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैट्रिसेज टॉपिक में अब जो हम लोग टॉपिक डिसकस करने वाले हैं आइगन वैलियूज और करेक्टरिस्टिक एक्वेशन ये टॉपिक्स जेई एडवांस्ट के सिलेबस में एक्स्पिसिटली मेंशन नहीं हैं ये है कि जेई एडवांस्ट में बहुत सारे ऐसे कोशन्स पूछे जाते हैं जिनको अगर आप रूटीन मेथट से सॉल्व करें तो शायद कर भी सकते हैं लेकिन बहुत टाइम लगेगा लेकिन अगर आप उनको उन आइडियाज का यूज करके सॉल्व करें जिनको मैं आइगन वैल्यूज और करेक्टरिस्टिक एक्क्वेशन्स ये सब जो टॉपिक हैं इनको स्टडी करने के लिए आपको कोई नया कॉंसेप्ट स्टडी करने की जरूत नहीं है अभी जब आप देखेंगे कि मैं इस टॉपिक को डिसकस कर रहा हूं तो मैं जो सिंपल मल्टिप्लिकेशन ओफ मैट्रिसेज डिटर्मिनेंट कैसे फाइंड करते हैं वो जो बेसिक फंडे है जो आपने पहले ही स्टडी कर रखे हैं उन्हीं सब कॉंसेप्ट का यूज करके कुछ नए आइडियाज आपको ज्यादा सिस्टेमेटिक धंग से प्रिजेंट तो आइगन वैल्यूज करेक्टरिस्टिक एक्वेशन या यह सब जो रिलेटेड टॉपिक है इसमें मैट्रिसेज से रिलेटेड कोई नया ओपरेशन आपको नहीं सिखाय जा रहा हैं सिम्पल सा जो एडिशन, सब्ट्रेक्शन, मल्टिप्लिकेशन ओफ मैट्रिसेज, रोटीन मल्टिप्लिकेशन ओफ मैट्रिसेज या एडिशन ओफ मैट्रिसेज से भी सॉल्व हो जाएंगे लेकिन अगर आप उसमें आइगन वैल्यूज वगरा के कॉंसेट यूज़ करेंगे तो जादा आसानी से जादा फास्ट हो जाएगा तो इसलिए इस टॉपिक को ज धीरे धीरे सारे आइडियाज को डिवलप करूंगा और जिरो लेवल से ले करके आपको जेई एडवांस के टफ कोश्चन के लेवल तक जेई एडवांस 2019 में एक बहुत ही अच्छा कोश्चन पूछा गया था जिसको आप आइगन वैल्यूज वगरा के ही कॉंसेट से सॉल कर पाएंगे रूटीन कॉंसेट जो अब तक आपने परहा है उससे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो बहुत ही मुश्किल होगा तो माल लीजिए आपको एक a square matrix दे रखा है n by n order का है और आपको एक x column vector दे रखा है column vector का मतलब यह हुआ कि इसमें इस तरह के n elements होंगे और इसका order क्या होगा n by 1 तो यह होता है column vector तो a क्या है n by n matrix है यह क्या है n by 1 column है और आप क्या करते हैं a into x करते हैं यानि कि a matrix को x column vector से multiply कर रहे हैं यह हम लोग multiplication कर सकते हैं क्योंकि यह n by n order का है यह n by 1 order का है these two matrices are compatible for multiplication और जो multiplication करेंगे तो जो product आएगा वो किस order का होगा आप यहाँ से देखिए यह n by n है, यह n by 1 है, तो जो product आएगा वो भी n by 1 order का होगा, यानि कि जो इसका product आएगा वो भी एक column vector होगा, तो अगर हम लोग n by n matrix को एक column vector से multiply करते हैं, तो आपको क्या मिलेगा, आपको एक column vector मिलेगा, तो अब mathematicians यह चाहते हैं, कि यहाँ पे RHS म एक नया column vector मिला, तो mathematician यह चाहते हैं, कि यह जो X1 column vector है न, X से related हो, X से मिलता जुलता हो, exactly X नहीं हो, तो भी काम चलेगा, लेकिन X से मिलता जुलता हो, आपको X से मिलता जुलता, उस से related एक column vector चाहिए, तो उसका most obvious example क्या हो सकता है, कि जो product मुझे मिल ला है, वो scalar multiple of this X हो जाए, बिल्कुल सही बात, यानि कि lambda times X हो जाए, where lambda is a scalar, तो mathematicians यह चाहते हैं, कि अगर उन्होंने A matrix को X vector से multiply किया, तो उनको product कुछ lambda into X मिल जाए, तो अब mathematicians यह तलाश कर रहे हैं, कि क्या कोई ऐसा X vector हो सकता है, जिसको अगर हम A matrix से multiply करें, तो मुझे scalar multiple of X मिल जाए, औ बार-बार scalar word use कर रहा हूँ, real number की बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि आगे मैं दिखा दूँगा कि हो सकता है, कुछ cases में, यह lambda एक complex number भी हो जाए, तो इसलिए scalar की बात करते हैं, scalar क्या है, जो चीज vector नहीं है, वो scalar है, यानि कि X क्या है, एक column vector है, इसमें N components है, या अगर X 3 by 1 column vector है, तो 3 elements है, lambda क्या है, एक scalar है, यानि कि number है 10, 15, 20, अगर यह complex होगा, तो 20i, 40i, वैसा कुछ हो सकता है, तो यहां तक सबको clear होगा, हमारी तलाश यह है, कि एक ऐसा X vector मिले, जिसको हम A matrix से multiply करें, तो हमें X से मिलता जुलता, यानि कि उसका scalar multiple ही मिल जाए, तो एक obvious candidate X क करेंगे, तो आपको 0 ही मिलेगा, यानि कि this relation is true for all A matrices, and this is true for all lambda, यानि कि अगर आप किसी भी A matrix में 0 से multiply करेंगे, और ध्यान है कि यह क्या है, 0 number नहीं, यह 0 column vector है, यानि कि उसके सारे elements जो है न, 0, 0, 0 है, जब हम लोग 0 लिख रहे हैं, तो यह क्या है, 0 column vector है, तो A into 0 is equal to lambda into 0 हो सकता है, and this is true for all lambda, दुनिया में जितने भी lambda हैं, दुनिया में जितने भी A हैं, सब के लिए, यह equation true हो जाता है, x is equal to 0 के लिए, तो x is equal to 0 तो इसका trivial solution है, चिरकुट solution है, तो mathematician बोलेंगे, करे फाल, तुमें 0 फिर से यहां घुस गया, और इस 0 के आने से, ना मुझे कुछ A matrix के बारे हैं, पता चल ला है, तो इस 0 को तो भाई कान पकर के यहां से बाहर निकालो, यह जवरदस्ती 0 हर जगा घुस जाता है, इसकी कोई यहां पर जरूरत है नहीं, मुझे 0 solution नहीं चाहिए, मुझे non-0 solution चाहिए, तो mathematician ने condition लगा है, कि हाँ यह x is equal to lambda x तो हो जाए, लेकिन x should not be equal to 0 column vector, तो अगर यह condition किसी matrix A, किसी column vector x और किसी lambda के लिए satisfy होता है, तो वैसे case में इस lambda को कहते है, आइगन value of that matrix A, आइगन value, यह lambda क्या हुआ, यह हो गया आइगन value, और इस x को कहते हैं, आइगन vector, क्योंकि यह vector है तो इसलिए इसका आइगन vector नाम दे दिया, ठ if A into x is equal to lambda times x, where x is non-zero, यह बहुत important है, क्योंकि अगर आप x is equal to 0 allow कर देंगे, तो lambda कुछ भी हो, यह relation satisfy हो जाता है, तो if x is not equal to 0, then we say that lambda is आइगन value of that matrix, and x is an आइगन vector, corresponding to that lambda, यानि कि उस lambda के लिए, यह जो x है, वो आइगन vector है, इस lambda के लिए x जो है, वो एक आइगन vector है, दूसरी बात यह है, क्या यह x unique है, क्या हम लोग इसको the eigen vector बोल सकते हैं, नहीं, यह unique नहीं है, वो इसलिए unique नहीं है, कि माल लीजिए, अगर x एक eigen vector है, तो alpha times x, where alpha is an scalar number, alpha times x भी eigen vector हो जाएगा, क्योंकि अगर x eigen vector है, तो देखिए, a into x क्या है, lambda times x, a into alpha x क्या हो जाएगा, this is equal to alpha into ax, this is equal to alpha into lambda x, this is equal to lambda into alpha x, यानि कि alpha x जो है, वो भी इस equation को satisfy कर रहा है, a into alpha x is equal to lambda into alpha x, यानि कि अगर आपको एक eigen vector मिल गया, तो उसका जितना भी linear multiple हो ना, या scalar multiple हो, वो भी eigen vector हो जाता है, यानि कि किसी एक particular a के लिए आपको एक eigen vector मिल गया, 1, 2, 3, माल लीजिये, किसी एक matrix के लिए आपको 1, 2, 3 eigen vector मिल गया, तो 2, 4, 6 क्या होगा, ये भी एक eigen vector हो सकता है, 3, 4, 9 क्या होगा, ये भी एक eigen vector होगा, यानि कि आप इस तरह 1000 infinite eigen vectors लिख सकते हैं, यानि कि हर lambda के लिए infinite eigen vectors होते हैं आपने एक lambda कहीं से एक matrix का निकाल कर दिया उसको कैसे निकालेंगे वो अलग कहानी है लेकिन माल लिजे कि आपने एक lambda निकाल लिया एक matrix का कि lambda की value आ गई 5 तो इस 5 के corresponding अगर 1, 2, 3 एक eigen vector है तो मैं बोल सकता हूँ कि 2, 4, 6 भी होगा 3, 6, 9 भी होगा यानि कि इस 1, 2, 3 का जितना भी linear multiple हो जाएं वो सभी के सभी eigen vector हो जाएंगे corresponding to this lambda यानि कि eigen vector जो है वो unique नहीं होता है इसलिए word जो यूज करते हैं article जो यूज करते हैं word यूज करते हैं मुझे find करके दो जिसका second element 1 है तो ठीक है उस case में यह fix हो जाएगा second element अगर 1 है तो हो सकता है कि first element 4 हो जाए element 6 हो जाए कुछ condition आया तो fix हो गया या आप दूसरा कुछ condition दे सकते हैं ऐसा eigen vector find करके दो जिसका magnitude जो है वो 1 है या magnitude 10 है magnitude of a vector क्या होता है जो simple concept आप लोग जानते हैं magnitude of a vector क्या होता है जिसको मैंने पिछले lecture में norm भी बोला था तो अगर आप unique eigen vector चाहते हैं तो आपको कुछ न कुछ और condition देना परेगा नहीं तो एक particular lambda के लिए बहुत सारे eigen vector x हो जाते हैं क्योंकि अगर x एक eigen vector है तो उसके जितने भी linear multiples हैं और इसके linear multiples infinite हो सकते हैं सारे के सारे alpha x जो है वो भी इस equation को इस simple से equation को satisfy करते हैं तो ये alpha x भी eigen vector होगा इसलिए eigen vectors की संख्या infinite हो जाती है आपको उस हजारों में से कोई एक particular चाहिए तो आपको कुछ न कुछ और condition देना परेगा ये condition देना परेगा कि उसका पहला element 1 है या last element 1 है या last element 10 है या दूसरा element 5 है कुछ condition दीजिए उसको fix करिए तो यहां तक सबको clear होगा कि eigen value की definition क्या होती है eigen vector की definition क्या होती है and by definition eigen vector को non-zero होना परेगा अब अगला important question है कि इस eigen value को find कैसे किया जाए lambda कहां से आएगा क्योंकि lambda आएगा तभी मैं x find कर सकता हूँ तो exam में J advance में कभी भी eigen value term use करेंगे ही नहीं वो बिना इस term को use किये ही आपको कुछ इस तरह का equation दे देंगे लिख देंगे कि हाँ ax is equal to 10x है तो बताओ ये क्या होगा वो क्या होगा आपको पता ही नहीं चलने देंगे कि ये जो 10 है वो eigen value है ऐसा ही एक question J advance 2019 में पूछा गया था student को पता ही नहीं चलने दिया कि वो जो number कुछ लिखा हुआ है वो किसी एक matrix का eigen value है और सारा कुछ पूछ डाला उस पे तो आपको जब तक इन सब ideas से familiarity नहीं होगी वैसे questions को solve नहीं कर पाएंगे तो अब हम लोग आते हैं कि lambda कैसे find किया जाएं आप इस lambda x को LHS में लिए ये तो क्या हो जाएगा ax minus lambda x is equal to 0 और ये 0 क्या होगा matrix होगा 0 नंबर नहीं होगा अब इसमें से x को common ले लिए तो क्या जाएगा a minus lambda और सिर्फ यहां lambda लिखकर के नहीं छोड़ना परेगा क्योंकि एक matrix minus number आप कर नहीं सकते हैं आपको लिखना परेगा a minus lambda i into x is equal to 0 इस lambda x को उठा करके इधर ले गया तो यह आ गया a minus lambda i into x is equal to 0 अब यहां से मैं बता रहा हूँ कि यह जो a minus lambda i है यह क्या है यह matrix है क्योंकि a भी matrix है i भी matrix है i क्या है identity matrix है तो a minus lambda i भी matrix है किस order का matrix है n by n order का matrix है कैसा matrix है अब यह important question है मैं यह कह रहा हूँ कि यह जो matrix है a minus lambda i यह एक singular matrix है singular matrix का मतलब यह है कि यह non invertible है इस matrix का inverse exist नहीं करता है अब यह क्यों होगा सोचिए अब यह सब ऐसे question है जो आपने जब inverse of a matrix वगरा परहा होगा तो वहाँ भी देखा होगा इसलिए मैं बार-बार कर रहा हूँ कि यह जो पूरा topic है इसमें नया परने को कुछ नहीं है लेकिन ideas को crystallize करके systematic धंग से present करने की ज़रूत है तो यह जो a minus lambda i है यह singular matrix होगा non-invertible होगा क्यों होगा बहुत simple concept है माल लीजिए अगर आप जिद पर उतार आते हैं और बोलते हैं कि नहीं नहीं यह a minus lambda i तो invertible है इसका inverse exist करता है ठीक है आप बोलने हैं कि a minus lambda i का inverse exist करता है inverse उसका यह है तो आप दोनों side LHS और RHS में इससे multiply करिए जब आप LHS में इससे multiply करेंगे a minus lambda i inverse into a minus lambda i तो क्या मिल जाएगा यह दोनों multiply होकर i बन जाएगा तो LHS में क्या मिल गया i into x i into x क्या होता है x ठीक है RHS में क्या है RHS में होगा 0 और into a minus lambda i inverse तो 0 matrix into any matrix x तो 0 ही देना है सिर्दी से बात है 0 into anything तो 0 होगा तो आपको क्या मिल गया x is equal to 0 तो यह तो contradiction हो गया इसका हो गया ना क्योंकि हम तो शुरुवात से यह मान कर चल ले हैं कि x को तो 0 होना ही नहीं है तो यह तो contradiction आ गया इसका मतलब तो इस a minus lambda i का inverse exist नहीं करेगा यह जो a minus lambda i है singular matrix है singular matrix क्यों है क्योंकि अगर यह singular नहीं होगा तो आप सीधे सीधे ऐसे लिख दीजेगा कि x is equal to a minus lambda i inverse into 0 this is equal to 0 but x cannot be 0 from this condition तो a minus lambda i inverse does not exist अब a minus lambda i का inverse exist नहीं करता है तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसका determinant 0 होगा क्योंकि अगर किसी matrix का determinant non-0 हो जाए तब तो inverse exist करता है इसका हमने बता दिया कि inverse exist नहीं करता है यह singular है बेचारा singular है इसका मतलब a minus lambda i determinant this is equal to 0 अब यह देखिए क्या है यह determinant के form में आ गया a क्या है a एक matrix होगा minus lambda i करिएगा तो आपको पूरा एक matrix मिलेगा इस matrix का जब आप determinant लिखिएगा तो आपको lambda के terms में एक polynomial equation आ जाएगा उस equation को कहते हैं characteristic equation उसको जब solve करिएगा तो lambda की कुछ values आ जाएगी उनही values से आप eigen value find कर लीजे तो आप ये भी देश सकते हैं कि the following statements are equivalent ax is equal to lambda x x not equal to 0 ये तो definition ही हो गया eigen value और eigen vector का अगर ये true है 1 true है तो 2 भी true होगा 2 true होगा तो 3 भी true होगा equivalent का भी मतलब होता न कि इन तीनो statement में से अगर कोई एक भी statement true है तो बाकि 2 true होगा ये भी मतलब होता है कि 1 implies 2 2 implies 3 फिर 3 implies 1 यानि कि कोई भी एक statement अगर आप कहीं से ढूंड के ले आए तो बाकि 2 सही हो जाएगा ax is equal to lambda x अगर है और x not equal to 0 तो matrix को singular होना ही है matrix singular है तो उसका determinant को 0 होना ही है third वाला जो equation है कि a minus lambda i determinant is equal to 0 तो ये basically क्या है अगर आप सिर्फ इसमें LHS को लें यानि कि determinant a minus lambda i तो ये क्या बनेगा ये एक polynomial होगा किसमें होगा ये polynomial it will be a polynomial in lambda जिसे पी lambda जिसको हम लोग कह सकते हैं algebra में देखा होगा मेरे ही lecture में देख लिजेगा px अगर माल लिजे ये कोई polynomial हो तो कैसे लिखते थे x square plus 4 x plus 6 ये एक polynomial है या एक दूसरा polynomial लिख लिजे x to the power 4 plus 6 x cube तो ये सब क्या है polynomial है तो उसी तरह जब आप लोग determinant of a minus lambda i लिखिएगा तो lambda उसमें indeterminate होगा p lambda क्या होगा polynomial in lambda होगा p of 2 find करना है तो क्या करिएगा x की जगा 2 डाल दीजे कुछ आजाएगा p of 3 find करना है तो क्या करिएगा x की जगा 3 डाल दीजे कुछ आजाएगा exactly वही चीज़ इसमें भी होता है कि माल लिजे आपको ये polynomial एक दे रखा है ये क्या है this is a polynomial in lambda तो आपको find करना है p of 2 तो इस polynomial में आप lambda की जगा 2 डाल दीजेगा आपको कुछ number मिल जाएगा 16, 14 कुछ मिलना हो मिल जाएगा आपको p of 3 find करना है तो इसमें lambda की जगा 3 डाल दीजेगा आपको कुछ और मिल जाएगा तो ये जो polynomial है ना इसको कहते हैं characteristic polynomial, ध्यान रखिए, characteristic polynomial, जो हम लोग किसी चीज़ को px सिर्फ लिख रहा है तो यह polynomial हो गया, polynomial मतलब expression having many terms, इसी में अगर px is equal to 0 कर देते हैं, तो यह equation बन जाता है, तो हम लें जब यहां तक लिखा कि determinant of a minus lambda i, तो इसको कह देते हैं कि हाँ यह characteristic polynomial है, अब इसमें अगर is equal to 0 कर दें, तो यह पूरा equation आ गया है, ध्यान देजी यह क्या है, a minus lambda i, determinant is equal to 0, यह है characteristic equation of that matrix a, और इस equation के roots क्या होंगे, roots इसके eigen values हो जाएंगे, क्योंकि इसके जो roots होंगे, उन्ही particular lambda के लिए यह वाला equation satisfy कर रहा है, तो जो characteristic equation होता है, एक matrix का, जैसे यह हुआ characteristic equation, इसके जो roots होंगे, वो हो जाते हैं, eigen values of that matrix, जैसे यह 2 by 2 order का matrix है, a, b, c, d, तो इसका characteristic polynomial क्या हो जाएगा, a minus lambda i, lambda i का मतलब कि i में तो 1, 1 entry होती है, तो a minus lambda यहां गया, d minus lambda, b, c, इसका determinant जब पूरा expand करेंगे, तो यह ऐसा हो जाएगा, lambda square minus a plus d, lambda plus ad minus b, c, तो यह जो पूरा हमने लिखा है, क्या है, यह एक polynomial है, किसमें है यह polynomial, this is a polynomial in lambda, अगर आपको कोई पूछे कि p of 2 की value क्या है, तो आप lambda की जगा 2 डाल दीजिए, जो भी number आएगा, क्योंकि a, b, c, d, कुछ number होगा, जो भी आगया 14, 16 आगया, वो हो गया, कोई पूछे कि p of 3 क्या होगा, तो आप इसमें lambda की value 3 डाल दीजिए, जो भी number आए 17, 18, उसको बता दीजिए, तो यह हुआ characteristic polynomial, जब हम लोग equation की बात करते हैं, तो हम लोग क्या पूछते हैं, कि मुझे वैसा lambda बताओ, ताकि this p lambda is equal to 0, और वैसे particular lambda, जिनके लिए p lambda is equal to 0 हो जाए, तो वो क्या हो जाते हैं, इस characteristic equation के roots, तो इसके जो roots होंगे, इस second degree equation के, उसके लिए a minus lambda i singular हो जाएगा, यानि कि वो सब जो roots होंगे, वो eigen value हो जाएगे, क्योंकि अभी मैंने दिखाया था न, कि 1, 2, 3, 3, तीनो statement equivalent है, तो अगर determinant of a minus lambda i is equal to 0 हो गया, यानि कि वैसे lambda क्या है, इस equation के roots हैं, roots हैं, और साथ ही साथ वैसे lambda क्या है, पहला statement था, ax is equal to lambda उसको भी satisfy कर रहे हैं, तो कि मैंने तीन statement लिखा था, और तीसरे में था ये वाला statement, तो कोई lambda अगर इस equation को, third statement को satisfy कर रहा है, इसका मतलब obviously वो first statement को भी satisfy करेगा, यानि कि अगर कोई lambda, इस characteristic equation का root है, value भी हो जाएगा, ये ध्यान रखिए कि अगर ये 2 by 2 order का matrix है, तो ये second degree का equation है, अगर 3 by 3 order का A matrix होगा, तो यहाँ पर lambda cube आजाएगा, 3 degree का equation हो जाएगा, अगर n by n order का matrix है, तो यहाँ पर lambda to the power n हो जाएगा, ये n degree का equation हो जाएगा, अब ये देखें कि यह जो lambda है वो किसका root है इस equation का इस a minus lambda I is equal to 0 ये nth degree equation है उसका root है और हम लोग जानते है कि किसी भी nth degree equation का कितने roots होते हैं n roots होने ही है लेकिन उसमें लफरा एक ये होता है कि हो सकता है कि roots complex हो जायें बिल्कुल हो सकता है तो ये जो lambda है ये भी complex हो सकता है बहुत ही simple case में आप ऐसा एक matrix लीजे, 0, minus 1, यहां कर दीजे, 1, 0, आप इस matrix के लिए यह वाला equation लिखिए, A minus lambda I, determinant is equal to 0, तो क्या हो जाएगा, यहां पर जब A minus lambda I करेंगे, तो minus lambda आएगा, minus 1 आएगा, 1 आएगा, minus lambda यहां एगा, इसका जब आप expand करेंगे, determinant तो क्या हो जाएगा, यहां जाएगा, lambda square plus 1 is equal to 0, तो इसका root क्या होगा, इस equation का, lambda is equal to plus minus I आ रहा है, यानि कि इस equation के जो आइगन values हो गए, वो complex number हो गए, तो वो हो सकते हैं न, क्योंकि जो आइगन values है, वो कहां से आ रहे हैं, वो basically roots है, of an nth degree equation, और algebra में हमने देखा था, कि कोई अगर equation हो, जिसमें सारे coefficient real numbers ही है, coefficient कहां से आएंगे, इस matrix के entries से आएंगे, तो सारे coefficient अगर किसी equation के real number भी हो, तो भी उसके roots complex हो जाते हैं, सबसे simple तो यही वहला case था, x square plus 1 is equal to 0, इसमें देखिए, यह equation है, इसमें सारे जो coefficient है, सभी के सभी क्या है, real number है, लेकिन root इसका फिर भी complex number है, तो वही हाल characteristic equation में भी होता है, बैचारे इस matrix के सारे elements क्या है, real number है, लेकिन फिर भी जो इसका हम लोग lambda find करने जाते हैं, तो इसका lambda complex number आ जाता है, तो roots of a characteristic equation आपको क्या देता है, उस matrix का eigen value देता है, अब वो eigen value complex भी हो सकता है, लेकिन एक चीज बिल्कुल पक्की बात है, कि माल लिजे कि lambda अगर eigen value है, तो हर lambda के corresponding आपको एक x तो minimum मिलेगा ही, और सिर्फ एक नहीं, क्योंकि अगर एक x मिल गया, तो हमने भी दिखा दिया ना, कि उस eigen vector x से, आप तो हजारों eigen vector बना सकते हैं, alpha times x करते करते हैं, तो इस बात को ज़रूर दिखान में रखिएगा, कि अगर आपको कहीं से एक eigen value lambda मिल गया है, तो उस lambda के corresponding तो eigen vector होना ही होना है, क्योंकि eigen value के definition ही वही है, eigen value को हम लोग eigen value का तमगा तभी देते हैं, eigen value का खिताब तभी देते हैं, जब उसके corresponding एक x है, and x is not equal to 0, माल लिजए कोई लरका है, वो IIT में second year का student है, तो यह understood सी बात है, कि उसने plus 2 math, physics, chemistry से complete किया है, क्योंकि अगर उसने math, physics, chemistry से complete नहीं किया है, तो IIT में उसका entrance ही नहीं होगा, वही logic यहाँ पर है, अगर कोई lambda आपको कहीं से मिल गया, कहीं से मिल जाए किसी matrix के लिए, तो उस lambda के corresponding तो आपको एक नहीं एक eigen vector जरूर मिलेगा, और सिर्फ एक नहीं हजारों मिल जाएंगे, क्यों मिलेंगे, क्योंकि lambda का definition ही वही है, तो अब हम लोग को simplest case of matrices के लिए उसका characteristic equation निकालते हैं, माल लीजे कि एक diagonal matrix है, यानि कि D1, D2 इस तरह के इसके n elements से Dn कर देते हैं, और बाकि सारे elements 00 हैं, तो इसका characteristic equation क्या हो जाएगा, simple है न, A minus lambda I, this is equal to 0, यह इसका characteristic equation है, तो इससे क्या मिल जाएगा, जब आप determinant of A minus lambda I कर लेंगे, तो lambda I जब इसमें minus करेंगे, तो क्या हो जाएगा, सब elements जो diagonal वाले हैं, वो D1 minus lambda हो जाएगे, D2 minus lambda हो जाएगे, Dn minus lambda हो जाएगा, और यह सब के सब कहां रहेंगे, diagonal पे ही रहेंगे, और बाकि सारे जो elements हैं, सब तो 00 रहेंगे, तो जब हम लोग इसका determinant लेंगे, आपको मिलेगा, वो बहुत ही simple case मिलेगा, क्या मिल जाएगा, इस तरह से, D1 minus lambda into D2 minus lambda into Dn minus lambda, this is equal to 0, तो आप यहां से भी देख सकते हैं, कि यह जो equation है, यह क्या है, Nth degree equation है, इसके roots क्या है, D1, D2, D3, Dn, इसके roots हैं, यानि कि अगर कोई diagonal matrix हो, तो जो उसके diagonal elements होते हैं वही कि उसके roots बन जाते हैं, simplest case है, और अगर कोई 2 by 2 order का matrix हो, तो उसका characteristic polynomial कैसा बना, इसका characteristic equation कैसा बना, आप इसमें is equal to 0 डाल दीजिए, तो यह characteristic equation बन जाएगा, अब आप यहां पर देखें, यह equation जो बना है, अब इसके roots क्या होंगे, इसके roots मान लेते हैं, कि lambda 1, lambda 2, 2 roots हो गय बराबर है, वो a plus d के बराबर है, अब यह a plus d क्या है, यह है sum of diagonal elements of this matrix, तो sum of diagonal elements का भी एक खूबसूरत सा अलग नाम होता है, जिसको कहते हैं trace of that matrix, यह तो आप लोगों ने पहले परहाई होगा, तो आप देख सकते हैं कि जो sum of eigen values हैं, वो किसके बराबर हो जाते हैं, trace के ब कि यह जो a plus d है, a plus d क्या है, trace of this matrix, तो आप लिख सकते हैं कि trace of this matrix, which is equal to sum of diagonal elements, this is equal to sum of eigen values, और यह वाला टर्म क्या कहलाता है, यह जो ad minus bc है, एक quadratic equation में यह क्या हो जाता है, product of roots, यानि कि अगर इसका root lambda 1, lambda 2 है, तो यह product of root क्या हो जाएगा, determinant के बराबर, यह क्या है, देखि exactly same rule for n by n order matrix के लिए चलता है, summation lambda i, this is equal to trace, और जो product of eigen values है, this is equal to determinant of that matrix A, trace क्या होता है, sum of diagonal elements, this is equal to summation lambda i, और जो determinant हो जाता है, this is equal to product lambda i, तो इस point को ध्यान से समझ लीजे, मैं इसलिए बार बार बता रहा हूं कि कई बार, जहीए advanced के questions में, आपको trace word मिलकुल नहीं पूछेंगे, बस पूछेंगे कि अच्छा एक matrix नया बना है, बताओ तो उसका sum of diagonal elements क्या है, और उसमें आपको इन सब properties का use करना पड़ेगा, कि अच्छा ये एक matrix है, उसका characteristic equation ये है, तो जो sum of eigen values होगा, वही trace होगा, तो इसको ध्यान से समझ लीजे, ये अभी मैंने 2 by 2 order के matrix के लिए लि आपको इस दो matrix है, A और B, तो trace of A plus B क्या हो जाता है, this is equal to trace of A plus trace of B, ये तो बहुत simple property है, क्योंकि अगर आप 2 matrices को add कर रहे हैं, तो उनका जो diagonal elements है, वो भी obviously add हो रहा है, एक जो बहुत important property है, जिसका use मैंने देखा है कि ये advance में किया जाता है, trace of product AB, this is equal to trace of product BA, दो matrices AB और BA, ज equal to BA, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि AB is equal to BA तभी होता है, जब A और B matrices commute कर रहे हों, लेकिन दोनों matrix अलग-अलग है, फिर भी trace of AB, यानि कि sum of diagonal elements of AB matrix, this is equal to sum of diagonal elements of BA matrix, AB और BA equal नहीं है, फिर भी ये true होता है, ये क्यों true होता है, product of matrices जिस तरह से define किया जाता है, तो उसमें जो diagonal elements ह न, वो इस तरह से बनते हैं कि आप AB लिखें या BA लिखें, सारे के सारे diagonal elements का sum सेम आता है, तो इस relation को भी ध्यान में रखिएगा, कि trace of A plus B is equal to trace of A plus trace of B, and trace of AB, product of two matrices is equal to trace of BA, यानि अब इसी characteristic equation को हम लोग एक 3 by 3 order matrix के लिए लिए लिख देते हैं, उसमें lambda Q आता है, फिर minus, य trace of that matrix A, और यहां lambda square हो जाएगा है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि sum of eigenvalues क्या होता है, trace of that matrix, और sum of roots कहां पर आता है, यहां पर आता है, अगर आप एक cubic equation लिख रहे हैं, तो क्या होता है, lambda Q minus sum of roots, plus इसके बाद कुछ यहां पर product आता है, यह basically co-factor of diagonal elements होता है, उतना आपको या order matrix, इसको याद करने की जरूत नहीं है, बस मैंने समझाने के लिए लिख दिया है, अगर आपको एक 3 by 3 order matrix आ भी जाए, तो आप क्या करिए, बहुत simple है, जैसा कि हमने 2 by 2 के लिए लिखा है, वैसा ही आप 3 by 3 matrix के लिए लिख सकते हैं, एक 3 by 3 order matrix रहेगा, तो आप क्या a33 minus lambda आजाएगा, this determinant is equal to 0, और यहां तो terms रहेंगे ही, तो इसको जब पूरे को expand कर दीजिएगा, for a given matrix, तो जो equation आएगा, वो इस तरह का आजाएगा, तो यह हुआ characteristic equation of that matrix, तो यह characteristic equation हमने किस case के लिखा है, हमने लिखा है 3 by 3 order matrix के लिए, इसका most general expression क्या होता है, determinant of a minus lambda i, this is equal to 0, यह हुआ characteristic equation of that a matrix,